वहीं बस्तर के आईजी सुंदरराज से हमारी सहयोगी तृप्ति सोनी ने Exclusive बातचीत की है कि मतदान को लेकर के आखिरकार प्रशासन कितना तैयार है। चलिए आपको वो भी दिखाते हैं।
बस्तर में पहले चरण का चुनाव है, वोटिंग की तैयारियां पूरी हो गई है, लेकिन सबसे बड़ी चुनौती ये कि इस वक्त बस्तर में चुनाव करवाना फोर्स के लिए सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। हमारे साथ में बस्तर आईजी हैं पी सुंदरराज, उनसे बातचीत करते हैं।
जी,
तैयारी कैसी है सर आप?
कल 19 अप्रैल को बस्तर लोकसभा क्षेत्र हेतु चुनाव कार्रवाई प्रस्तावित है। इस कार्रवाई को सुरक्षित एवं व्यवस्थित तरीके से संपन्न करने के लिए हमारे पास पूर्व से उपलब्ध DRG, Bastar fighter, STF, COBRA, CRPF, BSF, ITBP, SSB एवं चुनाव आयोग द्वारा अतिरिक्त बल भी आवंटन किए गए थे। सभी सुरक्षा बल को लेकर स्थानीय प्रशासन से समन्वय स्थापित करते हुए संपूर्ण व्यवस्था का तैयारी की गई। हमें पूरा विश्वास है कल की प्रक्रिया काफी अच्छे तरीके से संपन्न होगा।
जितने जवान लगे हुए हैं सुरक्षा को लेकर के, इसके इतर नक्सल मोर्चे पर भी कितने तैनात हैं सर?
जी, जैसा कल मतदान केंद्र वाइज जो तैनाती है, उसके अलावा जो आसपास इलाका में जो एरिया डोमिनेशन, साथ साथ सीमावर्ती राज्य के साथ भी हमारा कोऑर्डिनेशन है। उधर भी दूसरे राज्य जैसा महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और उड़ीसा का जो फोर्सेस भी लगातार कार्यरत है। इस प्रकार कुल साठ हजार से अधिक जवान कल के चुनाव को अच्छे तरीके से संपन्न करने के लिए तैनात है।
अभी हमने हाल ही में देखा कि उनतीस नक्सली ढेर किए गए एक साथ। ये कमोबेश पहला इतना बड़ा आंकड़ा है। और मैं ये जरूर जानना चाहूंगी कि अक्सर हम देखते हैं कि ऑफिसर्स बस्तर से जाने की कोशिश करते हैं, आपको कितना वक्त हो गया और आप इस ऑपरेशन को किस तरीके से अंजाम दे रहे हैं अपनी टीम के साथ?
विगत कुछ दिनों से बस्तर क्षेत्र अंतर्गत काफ़ी प्रभावी रूप से नक्सल विरोधी अभियान संचालित हो रहा है, जिसके परिणाम स्वरूप अब तक कुल 79 माओवादियों का डेड बॉडी वर्ष 2024 में रिकवर किए गए थे और काफ़ी बड़ी मात्रा में A K forty seven, INSAS, S L R, L M G इस प्रकार के ग्रेडेड वेपन्स भी रिकवर किए गए थे। और विगत चार पाँच महीने में देखा जाए तो उन्नीस से अधिक नवीन सुरक्षा कैंप भी स्थापित की गई थी। इस प्रकार नक्सल फ्रंट में काफ़ी एक निर्णायक बढ़त हमें प्राप्त हुआ है और कोशिश ये रहेगा आने वाले समय में भी हमारा इस क्षेत्र में लगातार जो माओवादियों के खिलाफ प्रभावी रूप से अभियान संचालित करके क्षेत्र को नक्सल आतंक से मुक्त कराने के साथ साथ क्षेत्र की जनता के मनसानुरूप विकास कार्य को भी गति देने का जो एक सौभाग्य की बात है, मतलब इस अभियान में शामिल होने के लिए हमें अवसर मिला। साथ साथ जो इधर तैनात सभी जो हमारा बल सदस्य है वो भी उनके मनोबल भी काफ़ी अच्छा है और सब इस मुहिम में अपना पूरा मन से कार्यरत है और हमें पूरा विश्वास है आने वाला बहुत जल्दी हम अपना इरादा में सफल होगा।
बिल्कुल, मतलब नक्सलवाद की मुक्ति की ओर का इरादा। आखिरी सवाल आपसे कर रही हूं मैं, चूंकि बड़े बड़े ऑपरेशन हमने देखे हैं, एक तो पहली बात यह कि अभी चार महीने में जिस तरीके से एग्रेसिवली काम किया जा रहा है, इसके पहले थोड़ा कम देखा गया था, इसकी वजह क्या हो सकती है? दूसरी बात यह कि अभी कितने नक्सल कितने श्रिंक हुए हैं, कितनी मात्रा में बचे हुए हैं, क्या आपको नहीं लगता कि बौखलाहट में वो कुछ करने की कोशिश करेंगे?
नक्सल विरोधी अभियान एक निरंतर प्रक्रिया होती है, जैसे उसका अलग अलग समय में परिस्थिति के अनुरूप हमको अपना कार्य को एग्जीक्यूट करना पड़ते हैं। जो अभी वर्तमान में जो जिस तरीके से हमको बढ़त प्राप्त हुआ, इसके सभी फैक्टर्स का कॉम्बिनेशन है। जैसा क्रिटिकल एरिया में जो सुरक्षा कैंप स्थापित की गई, दक्षिण बस्तर इलाका हो, माड़ क्षेत्र हो या उत्तर बस्तर क्षेत्र हो, साथ साथ जो हमारे पास जो फोर्स है उनके जो पर्याप्त फायर पावर, उनके साथ साथ जो ट्रेनिंग जो दी गई थी और अन्य जो फोर्स के साथ भी जो उनके इंट्रैक्शन, जैसे सीमावर्ती का स्पेशल फोर्सेस है, उनके साथ भी उनको लगातार इंट्रैक्शन, उनके साथ जो एक्सपीरियंस शेयरिंग भी कार्रवाई की गई थी। उस प्रकार का देखा जाए तो फिर अभी जो फाइनल एक निर्णायक मोड में जो ये अभियान है उसमें हमारा फोर्सेस काफ़ी अच्छी तरीके से तैयार है और साथ साथ जो आगामी समय में जो नक्सल के खिलाफ जो एक प्रभावी रूप कार्रवाई करने के लिए जो पूर्व में भी जिस तरीके से हमारा जो नवीन कैंप स्थापित की गई थी उसके कारण से उनका कॉरिडोर काफ़ी हद तक सीमित होता जा रहा है, उनके क्षेत्रफल सिमटते जा रहा है और उनके पैर के नीचे से ज़मीन खिसकते जा रहा है। और उस हिसाब से देखा जाए मात्र कुछ इलाका है जो उनके लिए अभी एक अनुकूल वातावरण है, उसमें भी आने वाले समय में हम और बेहतर रणनीति के साथ प्रवेश करेंगे ताकि उनके संपूर्ण इलाका से उनका सफाई के लिए जो कार्य योजना बनना चाहिए उसी दिशा में हम आगे बढ़ेगा।
बिल्कुल सर, हम चाहेंगे कि आप अपील करें, क्योंकि बस्तर में आप एक तरीके से पुलिस में मुखिया हैं, तो हम चाहते हैं, चूंकि नक्सली वहां बहिष्कार की बात करते हैं, हम चाहते हैं कि आप जरूर हमारे दर्शकों से अपील करें, बस्तर की जनता तक ये आवाज जाए कि वोट डालने जरूर चाहिए।
बस्तर क्षेत्र की शांति, सुरक्षा एवं विकास हम सबके एक संयुक्त जिम्मेदारी है। इस जिम्मेदारी को निभाने के लिए क्षेत्र के नागरिक को भी अधिक से अधिक संख्या में कल मतदान केंद्र तक पहुंचना चाहिए ताकि अपना लोकतंत्र व्यवस्था के प्रति उनके एक जिम्मेदारी है उसके निभाने के लिए अपना मताधिकार को प्रयोग कर सकता है। इस हेतु हम संपूर्ण सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम कर रहे हैं। मतदान केंद्र में साथ साथ आसपास इलाका में लगातार हमारा सुरक्षा बल कार्यरत है। हम पुनः क्षेत्र के मतदाता से अपील करना चाहते हैं जो लोकतंत्र व्यवस्था को मजबूत करने के लिए और बस्तर क्षेत्र के एक नया पहचान दिलाने के लिए कल मतदान केंद्र तक पहुंचे और अपना मताधिकार को प्रयोग करें।
शुक्रिया सर। तो आईजी हैं बस्तर आईजी सुंदरराज जी, उन्होंने कहा है कि फोर्स पूरी तरीके से तैनात है, मतदान दलों को सुरक्षित पहुंचा दिया गया है और अब बस इंतजार है वोटिंग का। इससे परे नक्सल मोर्चे पर भी लगातार बढ़त बनाए हुए हैं। बस्तर में जितने भी जवान हैं, सेंट्रल फोर्स और लोकल पुलिस के साथ साझा तालमेल के साथ नक्सलियों को धूल चटाई जा रही है। अब वो दिन दूर नहीं होगा जब माओवाद का साया बस्तर से हट जाएगा। कैमरामैन प्रवीण के साथ तृप्ति सोनी, जी मीडिया, बस्तर।